Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग बात करेंगे UPSSSC की सभी लंबित भर्तियों के Result एंड पीटी को लेकर क्या अपडेट है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं इसे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो देख लेते हैं, इसे आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं इसे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसमें कहा गया है UPSSSC PT result 2021 PT की उत्तर कुंजी पर आपत्ति दर्ज कराने का आखिरी दिन आज, तो इसका आखिरी दिन आज है। जल्द जारी हो सकता है Result, तो जल्द ही इसका Result भी जारी हो सकता है। तो आगे देख लेते हैं, इसमें कहा गया है UPSSSC PT result 2021 Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 की उत्तर कुंजी पर आपत्ति दर्ज कराने का कल आखिरी दिन है। UPSSSC PT में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को यदि परीक्षा में पूछे गए प्रश्न या उनके उत्तर पर कोई आपत्ति है तो वह इस संबंध में 7 सितंबर 2021, तो 7/9/2021 तक निर्धारित प्रक्रिया व आवेदन शुल्क के साथ आयोग की वेबसाइट, तो ये वेबसाइट दी गई है, पर अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो इसकी लास्ट डेट 7 सितंबर 2021 है। आगे कहा गया है, आयोग के परीक्षा नियंत्रक दिनेश ने मंगलवार को जारी आदेश में कहा है कि मास्टर उत्तर कुंजी को आयोग की वेबसाइट पर दिए गए लिंक पर जाकर अपना रोल नंबर और जन्मतिथि भरकर लॉगिन करके देखा जा सकेगा। मास्टर प्रश्न पत्र के सापेक्ष अपनी आपत्ति अवलेखनीय साक्ष्यों के साथ ऑनलाइन तय अवधि तक दिया जा सकेगा। डाक या अन्य किसी माध्यम से आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। 7 सितंबर के बाद इसे स्वतः आयोग की वेबसाइट से हटा दिया जाएगा। तो 7 सितंबर के बाद 7 सितंबर के बाद स्वतः आयोग की वेबसाइट से हटा दिया जाएगा। तो देखिए आगे कहा गया है, जल्द जारी हो सकता है Result व फाइनल आंसर की। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से जल्दी फाइनल आंसर की व पीटी Result 2021 जारी किया जा सकता है। अभ्यर्थियों की आपत्ति मिलने के एक सप्ताह बाद आयोग कभी भी फाइनल आंसर की व पीटी के परिणाम जारी कर सकता है, क्योंकि पीटी परिणाम में सफल अभ्यर्थी नवंबर में होने वाली राजस्व LekhpalBharti की मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। ऐसे में आयोग की ओर से Result जल्द से जल्द जारी किया जा सकता है। तो जल्दी इसकी फाइनल आंसर की जारी की जाएगी और जल्द से जल्द इसका परिणाम जारी किया जाएगा।
तो आगे देख लेते हैं। देखिए आगे कहा गया है, करीब 21 लाख अभ्यर्थियों ने किया था आवेदन। UPSSSC PT 2021 परीक्षा के लिए बीस लाख बहत्तर हजार नौ सौ तीन ने फॉर्म भरा था। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार ने बताया कि परीक्षा में 85 फीसदी यानी करीब 17 लाख परीक्षार्थी शामिल हुए थे। यह परीक्षा प्रदेश दो हज़ार दो सौ चौवन परीक्षा केंद्र पर आयोजित कराई गई थी। तो प्रदेश के दो हज़ार दो सौ चौवन परीक्षा केंद्रों पर यह परीक्षा आयोजित कराई गई थी। तो इसका परिणाम भी जल्द से जल्द जारी किया जाएगा और जल्द से जल्द इसकी आंसर की जारी की जाएगी। तो अब आगे बात कर लेते हैं UPSSSC की पुरानी भर्तियों के Result को लेकर बात कर लेते हैं, क्योंकि स्टूडेंट लंबे समय से इन भर्तियों के Result का इंतजार कर रहे हैं। तो देखिए इसमें कहा गया है UPSSSC इस माह जारी होंगे कंप्यूटर ऑपरेटर, junior assistant भर्ती समेत कई परीक्षाओं के Result. तो देखिए इसको देख लेते हैं। इसमें कहा गया है UPSSSC उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कई प्रतियोगी परीक्षाओं के परिणाम इस महीने जारी होंगे। UPSSSC की ओर से पूर्व में 24 जुलाई 2021, तो 24 जुलाई 2021 जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सितंबर 2021 माह में कंप्यूटर ऑपरेटर भर्ती 2016 परीक्षा का अंतिम परिणाम, तो इस भर्ती का अंतिम परिणाम, junior assistant भर्ती 2019 का अंतिम परिणाम, स्टेनो भर्ती 2019 का फाइनल Result और होम्योपैथिक फार्मासिस्ट भर्ती 2019 का अंतिम परिणाम भी इसी महीने घोषित किए जाने हैं। तो इन सब भर्तियों के Result इसी महीने घोषित किए जाने हैं, जल्दी Result जारी किए जाएंगे। आगे कहा गया है UPSSSC की भर्ती प्रतियोगिता परीक्षाएं राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में रिक्त पदों को भरने के लिए हैं। कुछ परीक्षाओं का भी टंकण परीक्षण व दस्तावेज सत्यापन का कार्य चल रहा है। जैसे ही इन परीक्षाओं में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, स्किल टेस्ट का कार्य पूरा हो जाएगा, वैसे ही सितंबर के अंत तक फाइनल Result घोषित कर दिया जाएगा। तो इन भर्तियों के फाइनल Result जल्द से जल्द जारी किए जाएंगे। तो आगे कहा गया है आपको बता दें, UPSSSC की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीटी परिणाम घोषित होने का इंतजार करीब 17 लाख अभ्यर्थी कर रहे हैं। तो इतने स्टूडेंट इस Result का इंतजार कर रहे हैं। 24 अगस्त को हुई पीटी के आंसर की जारी होने के बाद 7 सितंबर तक अभ्यर्थियों को आपत्तियां दर्ज कराने का मौका दिया गया है। आपत्तियों पर विचार करने के बाद आयोग फाइनल आंसर की और Result जारी करेगा। तो आपत्ति होने के बाद जल्दी इसकी फाइनल आंसर की जारी की जाएगी और जल्दी इसका Result जारी किया जाएगा, क्योंकि आपको भी मालूम है कि इसके बाद राजस्व LekhpalBharti का विज्ञापन जारी किया जाएगा और जल्द इस भर्ती की परीक्षा कराई जाएगी। क्योंकि आपने UPSSSC अध्यक्ष का बयान देखा ही होगा कि पीटी के Result के बाद जल्द ही कुछ भर्तियों के विज्ञापन जारी किया जाएंगे और जल्द ही मेंस परीक्षाएं कराई जाएंगी। और स्टूडेंट कुछ पुरानी भर्तियों को लेकर भी बहुत परेशान हैं, क्योंकि स्टूडेंट लंबे समय से इन भर्तियों के Result का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक Result जारी नहीं किए गए हैं। तो स्टूडेंट MandiParishad Result, लोअर 2 इन भर्तियों के Result को लेकर भी बहुत परेशान है। लेकिन अब उम्मीद यही है कि स्टूडेंट को और इंतजार नहीं करना पड़ेगा, जल्द ही Result जारी किए जाएंगे। तो जैसे आपने अभी देखा ही है कि सितंबर के मंथ में काफ़ी परिणाम जो जारी किए जाएंगे, इसलिए अब आपको और ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट काफ़ी परेशान है, लेकिन स्टूडेंट को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप लोगों को शांत नहीं बैठना है, खासकर MandiParishad एंड लोअर 2 स्टूडेंट बहुत परेशान है, आपको अपनी बात रखनी है, ट्विटर अभियान चलाते रहना है और UPSSSC जाकर धरना प्रदर्शन का भी आयोजन करना है, जिससे आपके Result भी जल्द से जल्द जारी किए जाएं। क्योंकि MandiParishad के युवाओं को सिर्फ आश्वासन मिल रहा है, लोअर 2 के स्टूडेंट को भी आश्वासन मिल रहा है, लेकिन जानकारी के मुताबिक आपको यदि लगता है कि Result जारी नहीं होगा तो आप सभी स्टूडेंट को एकजुट होकर धरना प्रदर्शन करना होगा। MandiParishad एंड लोअर 2 भर्ती को लेकर मैंने जानकारी दे दी है, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वहां जाकर देख सकते हैं, क्योंकि वो जानकारी मैं आयोग जाकर मुझे खुद मिली थी और मैंने आपको वो जानकारी दी है। तो MandiParishad का Result कब जारी होगा, लोअर 2 का Result कब जारी होगा, इसकी जानकारी मैंने आपको पहले ही दे दी है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।